उत्तर प्रदेश में चुनाव से पहले अखिलेश और शिवपाल की पार्टी के बीच गठबंधन होगा, फिर सत्ताई भाजपा दोनों दलों के मध्य गठबंधन से रोकेगी। चाचा भतीजा को अलग करने की भाजपा ने क्या चली चाल? गठबंधन रोकने के लिए उसने शिवपाल सिंह यादव को कौन सा दिया ऑफर? क्या भाजपा शिवपाल सिंह को बना सकती है राज्यपाल? सूबे में इन दिनों कुछ ऐसे ही चर्चाएं आम हैं। जानकार सूत्रों की माने तो भाजपा ने सपा प्रसपा के गठबंधन को रोकने के लिए शिवपाल यादव को राज्यपाल बनाने का दांव फेंक दिया है। आपको बता दें कि 2017 विधानसभा चुनाव से पहले ही चाचा भतीजे का विवाद खुलकर सामने आ गया था। विवाद के बाद समाजवादी पार्टी की प्रदेश में काफी छीछा लेदर हुई थी। इस संघर्ष में चाचा व भतीजा ने अलग-अलग राह पकड़ ली थी। अखिलेश यादव का पूरा अधिकार सपा पर हो गया था, जबकि शिवपाल यादव ने वर्ष 2018 में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी बना ली थी। वैसे शिवपाल की पार्टी का अभी तक कोई खास प्रदर्शन भले ही ना रहा हो, लेकिन उनकी पार्टी सपा के वोट जरूर काट रही है। शिवपाल ने उस समय सपा में सम्मान न मिलने की बात कहकर अलग राह पकड़ ली थी। रथ यात्रा के दौरान कई मौकों पर शिवपाल यादव समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन की इच्छा जता चुके हैं। वहीं दिवाली मनाने के लिए सैफई पहुंचे सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने चाचा शिवपाल यादव को लेकर बड़ा बयान दिया है। अखिलेश यादव ने कहा कि सपा ने लगातार प्रयास किया है कि वह क्षेत्रीय दलों और छोटे दलों को साथ लेकर चले। चाचा का भी अपना एक दल है, उस दल को भी साथ लेने का काम करेंगे। गठबंधन में चाचा का पूरा सम्मान होगा, इसका मैं भरोसा दिलाता हूं। सपा और प्रसपा के बीच गठबंधन होने के संकेत मिलने के बाद यूपी में सत्तासीन भाजपा इन्हें रोकने की जुगत में जुट गई है। असेंबली चुनाव में दोनों एक संग न आने पाए, इसलिए भाजपा शिवपाल यादव को राज्यपाल बनाने का ऑफर भी दे सकती है। उधर समाजवादी पार्टी के संरक्षक पूर्व सीएम मुलायम सिंह यादव की बर्थडे पार्टी पर सपा और प्रसपा के बीच गठबंधन के ऐलान होने के आसार भी लगाए जा रहे हैं।